हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबका welcome करता हूं YouTube channel of KT classes. तो आज बड़ा इंपॉर्टेंट सा टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। I hope आप सबको अच्छा लगेगा और आप उस चीज़ों को पढ़ के सीख पाएंगे। तो जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो कौन सा जनाब? रिएक्शन मैकेनिज्म। बड़ा इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है, साथ बने रहना दोस्तों एंड तक। जो हमने सीरीज चलाई है ऑर्गेनिक सीरीज, जो नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो कौन सा है? ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। जो भी चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक तो करना ही है दोस्तों, उसमें तो कहना ही क्या, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि क्या ज्ञान आगे तक पहुंच पाए। तो हमें जो स्टार्ट करना है वो टॉपिक वो कौन सा जनाब? Reaction mechanism. बहुत लोगों को दिक्कत आती है रिएक्शन मैकेनिज्म में। मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा, जितने को थ्योरी पार्ट होगा, जितना भी कोशिश करूंगा कि क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा करवा पाऊँ और सारा का सारा टॉपिक मैं कवर कर पाऊँ, चाहे वो IIT JAM लेवल का हो, चाहे वो नेट लेवल का हो, चाहे वो किसका हो, GATE लेवल को। मैं सारी की सारी क्या कोशिश करूंगा करवाने की, क्वेश्चन विद विद PYQ, चाहे वो क्वेश्चन अलग से बने, मैं सारे के सारे कोशिश करूंगा। आपके साथ बने रहिए दोस्तों। बस स्टार्ट करते हैं क्या रिएक्शन मैकेनिज्म। देखना दोस्तों, बोर्ड पर देखिएगा, मैं आपको सारी कहानियां चमकाता हूँ। देखना दोस्तों, देखो देखो अगर हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बात करें ना, तो हमारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो रिएक्शन है वो कैसे चलती है, जरा ध्यान से देखना बोर्ड पर। देखो सबस्ट्रेट होता है, एक एक चीजों को क्लियर करके चलना। सबस्ट्रेट होता है क्योंकि ये टॉपिक बहुतों के समझ में नहीं आता और इसी कारण क्या मार खा जाते हैं, क्योंकि जब तक रिएक्शन मैकेनिज्म पता नहीं होगा आप कुछ कर नहीं पाओगे। सबस्ट्रेट होता है, यहाँ पर क्या डाला जाता है, रिएजेंट डाला जाता है, और यहाँ पर क्या मिलता है हमें जनाब, प्रोडक्ट मिलता है। हमें क्या प्रोडक्ट मिलता है। ध्यान से देखना दोस्तों एक एक चीजों को। देखो रिएजेंट का रोल क्या है, ये हम रिएजेंट केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। हमें क्या पढ़ना है कि ये सबस्ट्रेट क्या प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट हो रहा है, कौन से पाथ से जा रहा है। बेसिकली सारी कहानियां किस पे डिपेंड करती है कि कौन से वो पाथ को फॉलो कर रहा है। मतलब क्या हम जो पढ़ते हैं ना वो S N one, S N two, जिसमें हम कंफ्यूजन रहते हैं कि एस एन वन जाएगा, एस एन टू जाएगा, एलिमिनेशन होगा, ई टू होगा, ई वन हो, सारी की सारी कहानियां मैं यहाँ पे जाऊंगा। आप साथ बने रहना दोस्तों। लास्ट शुरुआत करिए बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल एडवांस लेवल तक कहानियां लेके जाऊंगा। देखना दोस्तों, देखो गजब मामला चलेगा, एकदम पानी की तरह क्लियर करूंगा चीजों को। देखो सबस्ट्रेट से कैसे वो सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया, ये तो हमें पता है कि कौन सा रिएजेंट चाहिए। अब हमें कहानियां क्या जाननी है कि वो कौन से पाथ को फॉलो करेगा, कैसे रिएक्शन चल रही होगी, कौन सा न्यूक्लियोफाइल कहाँ जाके अटैक करेगा और वो अटैक वहां क्यों जाके करेगा, यहाँ क्यों नहीं जाके करेगा। बहुत मजा आएगा, यही जानना है, यही है क्या ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। देखो देखो दोस्तों, जब भी कोई रिएक्शन चलती है दो क्या होते हैं, दो चीजें क्या कंबाइन आपस में करती हैं, बीच में कोई एक सब्सटेंस बनता है और वो क्या बनता है जनाब, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है। जनरली हमने रिएक्शन ऐसी चली है। देखो मान लीजिए इसको मैं क्या नाम देता हूँ, आपका सबस्ट्रेट है पहला सब्सटेंस, दूसरा सब्सटेंस मान लीजिए मैं रिएजेंट मान लेता हूँ, बोल तो दो, और जो ये बीच में बना ये क्या है जनाब, ये बीच में बना इसको मैं क्या कहता हूँ जनाब, इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट। सारी कहानियां क्लियर करके जाऊंगा, ध्यान से बस साथ बने रहना। और जो लास्ट में हमारा तो क्या प्रोडक्ट बन गया। हमें क्या जानना है, सबस्ट्रेट के बारे में थोड़ा जानना है, रिएजेंट के बारे में थोड़ा जानना है, और क्या जानना है, इंटरमीडिएट के बारे में जानना है। जैसे हम तीनों के बारे में जान लेंगे उसके बाद हम इंटरेक्शन की बात करेंगे, कौन से पाथ को फॉलो करेगा। आइए दोस्तों सारी कहानियां मैं बताता हूँ, नेक्स्ट पेज पर लेके चलता हूँ आपको, देखना दोस्तों। अगर मैं बात करूं सबस्ट्रेट और रिएजेंट की, सबस्ट्रेट और रिएजेंट की, ये बात तो बच्चा भी जानता है, सबस्ट्रेट और रिएजेंट कंबाइन होंगे और हमारा क्या प्रोडक्ट बन जाएगा। लेकिन एक्चुअली में सबस्ट्रेट और रिएजेंट है क्या, महत्वपूर्ण बात तो ये है, एक्चुअली में ये सबस्ट्रेट और रिएजेंट है क्या, जानने की बात तो ये है, एक्चुअली में ये सबस्ट्रेट और रिएजेंट है क्या दोस्तों। देखना दोस्तों, ये सबस्ट्रेट और रिएजेंट है क्या एक्चुअली में, ये सबस्ट्रेट और रिएजेंट है जनाब। थोड़ा मैं इसको सही से बनाता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो बाद में। ये सबस्ट्रेट और रिएजेंट एक्चुअली में है क्या जनाब, यही है क्या हमारे nucleophile and electrophile. My goodness, कहानी तो अब शुरू हुई है। यही हमारे क्या है न्यूक्लियोफाइल और क्या है हमारे इलेक्ट्रोफाइल जनाब। एक सब्सटेंस क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल होगा, और वो किसके साथ इंटरेक्ट करेगा, इलेक्ट्रोफाइल साथ इंटरेक्ट करेगा, और क्या बना देगा जनाब। जैसे इन दोनों की कॉम्बिनेशन होगी हमारे पास क्या मिल जाएगा जनाब, प्रोडक्ट मिल जाएगा। हमारे पास क्या मिल जाएगा जनाब, प्रोडक्ट मिल जाएगा। My goodness, क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल और क्या हो जाएगा जनाब, प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा जनाब, प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। आइए डिटेल में जानते हैं न्यूक्लियोफाइल को और डिटेल में जानते हैं किसको, इलेक्ट्रोफाइल को। साथ में रहना दोस्तों। सबसे पहले मैं बात करता हूं जनाब न्यूक्लियोफाइल की। न्यूक्लियोफाइल की बात करता हूं सबसे पहले, कौन होते हैं न्यूक्लियोफाइल, कैसे कैसे होते हैं न्यूक्लियोफाइल, सारी कहानियां मेरे साथ बने रहना दोस्तों, सारी कहानियां डिटेल में पढ़ा के जाऊंगा। देखो जनाब, अगर मैं न्यूक्लियोफाइल की बात करूं, अगर मैं न्यूक्लियोफाइल की बात करूं तो सबने एक बात तो पढ़ी होगी, जो कि केमिस्ट्री अगर पढ़ रहे हैं तो एक बात तो सबने जानी होगी कि न्यूक्लियोफाइल कौन होते हैं जनाब, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। कौन होते हैं न्यूक्लियोफाइल, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। कौन होते हैं जनाब? Nucleophile electron rich species. ये तो हम सबने जान लिया है कि कौन होते हैं न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। अब कहानी ये होती है कि इलेक्ट्रॉन कोई सब्सटेंस कैसे इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज हो जाता है। ये बात पता है कि न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच होती है। सवाल तो ये है जनाब, सवाल ये है कि कोई सब्सटेंस कैसे इलेक्ट्रॉन रिच हो सकता है, उसके ऊपर सारा मुद्दा है और वही डिटेल का हमारे क्या है पार्ट है। देखो कोई सब्सटेंस तीन तरीके से इलेक्ट्रॉन रिच हो सकता है। देखना दोस्तों कैसे कैसे वो इलेक्ट्रॉन रिच हो सकता है, साथ बने रहना। देखो मैं एक एक करके तीनों को समझा देता हूँ। सबसे पहला, या तो वो इलेक्ट्रॉन सब्सटेंस क्या हो, सब्सटेंस क्या हो, उस पे क्या हो, नेगेटिव चार्ज हो। My goodness, उसके ऊपर क्या हो, नेगेटिव चार्ज हो। उसके ऊपर क्या हो, या तो क्या हो जनाब, उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज हो। बहुत बढ़िया। दूसरा उसके ऊपर क्या हो, अगर नेगेटिव चार्ज नहीं है जनाब तो कम से कम लोन पेयर हो जाए, तब भी काम चल जाएगा, तब भी मैं उसको न्यूक्लियोफाइल कह दूंगा। और लास्ट क्या है, बॉन्डेड। बॉन्ड भी कैसा काम कर सकते हैं, न्यूक्लियोफाइल का काम कर सकते हैं। My goodness, bond भी कैसा काम कर सकते हैं, न्यूक्लियोफाइल का काम कर सकते हैं। बॉन्ड कैसा काम कर सकते हैं, जिस तरह क्या हो, पाई बॉन्ड। पाई बॉन्ड कैसा, पाई बॉन्ड बोलते रहो कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन रिच होता है पाई बॉन्ड। डबल बॉन्ड को ले लीजिए, क्या फर्क पड़ता है, आप ट्रिपल बॉन्ड को ले लीजिए। कई बार तो बेंजीन भी पापा इलेक्ट्रॉन रिच की तरह काम करती है, और क्या फुरान भी, कई बार बहुत सब्सटेंस है जो इलेक्ट्रॉन रिच की तरह काम करते हैं, क्योंकि जो इनमें पाई बॉन्ड है ना दोस्तों, जो इनमें ये पाई बॉन्ड नजर आ रहा है, जो इसमें ये पाई बॉन्ड नजर आ रहा है, ये क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच है। पाई बॉन्ड जो नजर आ रहा है वो क्या है जनाब, इलेक्ट्रॉन रिच है। इसकी तरह, जिसकी वजह से ये कैसा काम करती है जनाब, इलेक्ट्रॉन रिच की तरह काम करती है। बहुत बढ़िया। क्या सिग्मा बॉन्ड हो सकता है, सवाल उठता है, क्या सिग्मा बॉन्ड भी हो सकता है? बोल तो दो सर, क्या सिग्मा बॉन्ड भी? यस, सिग्मा बॉन्ड भी काम कर सकता है। अरे सिग्मा बॉन्ड भी कैसा काम कर सकता है, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर सकता है। सिग्मा बॉन्ड भी कैसा काम कर सकता है, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर सकता है। जितने भी हमने पढ़े आर एम जी एक्स, बोलो यार, Grignard reagent, Gilman reagent, R two C U L I, R two C U, ये भी किसकी तरह काम करता है, किसकी तरह, न्यूक्लियोफाइल की तरह। सबसे example B H four, B H four negative, जो बी और एच के इलेक्ट्रॉन यहां से इस सिग्मा बॉन्ड से जाते थे, ये भी काम किसकी तरह है, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम। बोलते थे ना, जैसे ही बी एच थ्री किसके साथ कंबाइन करेगा, एच के साथ कंबाइन करेगा, क्या बना देता है, बी एच फोर नेगेटिव। जैसे ही बी एच फोर नेगेटिव बना, ये अब क्या बन चुका है, इलेक्ट्रॉन रिच बन चुका है। अरे बोल तो दो, इलेक्ट्रॉन रिच बन चुका है। अगर ये इलेक्ट्रॉन रिच बन चुका है तो इसमें बॉन्ड कौन सा होता है, अरे बोलो, अरे बोलो, इसमें बॉन्ड होता कौन सा एक्चुअली में, ये सिग्मा बॉन्ड, यही तो काम कर, नेगेटिव तो फर्जी है, वो तो एक फॉर्मल चार्ज है, एक्चुअली में जो काम कौन सा कर रहा होता है, ये सिग्मा बॉन्ड से ही तो इलेक्ट्रॉन जाते हैं। तो ये भी किसकी तरह काम कर सकता है जनाब, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर सकता है। My goodness, ये तो होगी जनाब किसकी, न्यूक्लियोफाइल की कहानियाँ। ये तो किसकी होगी जनाब, न्यूक्लियोफाइल की चर्चा होगी। I hope आपको क्लियर होगा। इसके बाद हम बात करते हैं जनाब किसकी, इलेक्ट्रोफाइल की। जरा इलेक्ट्रोफाइल पे भी नजर डाल लें कि कैसा होगा हमारा इलेक्ट्रोफाइल। अगर न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच है तो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोफाइल कैसा होगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज। इलेक्ट्रोफाइल कैसा होगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज। कैसा होगा बोलो यार, कैसा ही, कैसा सा ही होगा, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज होगा। अब वो कैसे इलेक्ट्रॉन, जैसे इलेक्ट्रॉन रिच, कैसे इलेक्ट्रॉन रिच न्यूक्लियोफाइल कैसे इलेक्ट्रॉन रिच बना, ऐसे ही कोई सब्सटेंस कैसे इलेक्ट्रोफाइल बन पाएगा। वो दो तरीके से इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर पाएगा, या तो उस पे क्या हो, कंप्लीट पॉजिटिव चार्ज हो, my goodness, या तो उस पे क्या हो, कंप्लीट पॉजिटिव चार्ज हो, कंप्लीट पॉजिटिव चार्ज हो, या फिर कैसा हो जनाब उस पर पार्शियल चार्ज हो, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज हो, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज हो, my goodness. तो या तो उस पे क्या हो, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज हो। अब कंप्लीट पॉजिटिव चार्ज तो बड़ा सिंपल सा है, कार्बन पे लीजिए मैं पॉजिटिव चार्ज बना देता हूँ, बी आर पे मैं पॉजिटिव चार्ज बना देता हूँ, आई पे पॉजिटिव चार्ज बना देता हूँ, मतलब कोई भी सब्सटेंस पे पॉजिटिव कंप्लीट चार्ज है तो वो किसकी तरह काम करेगा, इलेक्ट्रोफाइल की तरह। समस्या यहाँ आ जाती है दोस्तों कि वो कब क्या पार्शियल पॉजिटिव का मीनिंग क्या है, देखो जरा। पार्शियल पॉजिटिव कहने से मतलब है कि मान लीजिए ए और बी, ये एक दो मतलब क्या है, एक एटम ए है एक एटम बी है, आपस में जुड़े हुए हैं दोस्तों। अब क्या होगा जनाब, देखना जरा ध्यान से कैसे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज की तरह काम करेगा। बी क्या हो, थोड़ा सा इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा हो, बी क्या हो, थोड़ा सा इलेक्ट्रोनेगेटिव चार्ज ज्यादा हो, तो ए पे क्या आ जाएगा जनाब, डेल पॉजिटिव, और बी पे क्या आ जाएगा, डेल नेगेटिव। अब दोस्तों ध्यान से देखना, अगर मुझे ये इलेक्ट्रोफाइल बनाना है, अगर मुझको ए को इलेक्ट्रोफाइल बनाना है तो बी को यहाँ से क्या होगा, निकल के जाना पड़ेगा। बी को क्या यहाँ से निकल के जाना पड़ेगा, और जो निकल के जाते हैं उन्हीं को ही क्या नाम दिया जाता है, मतलब लीव करके जा रहे हैं। पहले ए बी ज्वाइन थे, अब क्या जा रहे हैं, वो लीव करके जा रहे हैं, तो इन्हीं को ही नाम दिया जाता है किसका जनाब, लीविंग ग्रुप का। My goodness, दुनिया मर जाती है, लीविंग ग्रुप समझा नहीं पाती, यहीं से खेला आ जाता है। खेला आया कहाँ से, इलेक्ट्रोफाइल से। किसको समझा दिया मैंने, लीविंग ग्रुप को। जो बी नेगेटिव का जाना अब क्या कहलाएगा, लीविंग ग्रुप जाएगा, लीविंग ग्रुप कहलाएगा। अब देखो ध्यान, क्वेश्चन ये है, फिर से क्वेश्चन उठ गया, क्या लीविंग ग्रुप अच्छा भला बॉन्ड ए और बी का अच्छा भला बॉन्ड तो बना हुआ है, सवाल यही है, सवाल तो यही है, ए और बी तो अच्छे भले अटैच है, बॉन्डेड है, स्टेबल है, क्यों लीविंग ग्रुप निकल रहा है? सवाल तो यही है। लीविंग ग्रुप को क्या फंसी पड़ी है, क्या फंसी पड़ी है, वो जा रहा है। लीविंग ग्रुप एक ही कंडीशन में जा सकता है दोस्तों, लीविंग ग्रुप एक ही कंडीशन में जा सकता है, तब उसे क्या मिले? स्टेबिलिटी मिले। My goodness, अगर लीविंग ग्रुप को स्टेबिलिटी मिल रही है तभी वो क्या ए का छोड़ के जाएगा। अरे दोस्तों ध्यान से देखना, इस चीज को समझाता हूँ। अगर मान लीजिए कोई दो दोस्त हैं, कोई दो दोस्त हैं, अगर उससे क्या हो, उन दोनों की दोस्ती है और ए और बी एक दोस्त है, सी अब क्या हुआ, अब हुआ क्या दोस्तों, बी को क्या एक और स्टेबिलिटी मिल गई, बी के ऊपर कुछ ऐसा हुआ, बी के ऊपर कुछ ऐसा मंडराया किसी ने कि बी को ज्यादा स्टेबिलिटी मिल गई। बी कहेगा ए निकल जा, मेरे को तेरे से ज्यादा स्टेबिलिटी। ए और बी को स्टेबिलिटी मिली हुई थी आपस में, लेकिन बी को क्या एक ऐसा चक्कर घूमा, बी को ज्यादा ही स्टेबिलिटी मिल गई, ऐसा पता नहीं प्रकोप आया। अब वो समझना है वो कुछ बी के ऊपर क्या आया कि उसको वो स्टेबल बना गया, क्या चीज आई, सवाल तो यही है। इतना तो जान लिया, इतना तो हमने जान लिया कि लीविंग ग्रुप है, लीविंग ग्रुप स्टेबल हुआ तो उसको स्टेबिलिटी मिली तभी वो छोड़ के चला गया। अब सवाल तो यही है, स्टेबल कैसे हुआ, how stable, leaving group कैसे स्टेबल हुआ, सवाल तो यही जाके अटक गया दोस्तों कि लीविंग ग्रुप स्टेबल कैसे हुआ। अब लीविंग ग्रुप की स्टेबिलिटी के लिए दोस्तों तीन तरीके हो सकते हैं लीविंग ग्रुप निकलने के, लीविंग ग्रुप के निकलने के तीन रीजन हो सकते हैं, लीविंग ग्रुप के निकलने के तीन रीजन हो सकते हैं दोस्तों। पहला रीजन, पहला रीजन क्या होगा, पहला रीजन क्या होगा, देखना दोस्तों, रीजन कहाँ छुपे हैं, रीजन छुपे हैं। अब देखो लीविंग ग्रुप मान लीजिए ए और बी थे, मैं वो बता रहा हूँ तो दुनिया छोड़ के चली जाती है, मतलब बताती ही नहीं है कि क्या रीजन हो सकते हैं लीविंग ग्रुप की स्टेबिलिटी से, क्यों स्टेबल हुआ वो, ए और बी था। अब जब ये टूटे, देखना ध्यान दोस्तों, ए पे क्या पॉजिटिव चार्ज दिखा रहा हूं मैं, बी पे क्या नेगेटिव चार्ज दिखा रहा हूं। अब बी स्टेबल कब होगा, बी स्टेबल कब होगा, जब क्या ये नेगेटिव चार्ज स्टेबल होगा। बी स्टेबल कब होगा, जब ये नेगेटिव चार्ज स्टेबल कब होगा। बी कब स्टेबल होगा, जब ये नेगेटिव चार्ज स्टेबल होगा। नेगेटिव चार्ज स्टेबल होने के लिए दोस्तों तीन कंडीशन बताता हूं। सबसे पहली कंडीशन क्या हो वहां पर, वैकेंट डी ऑर्बिटल हो। My goodness, क्या हो जनाब वहां पर, वैकेंट डी ऑर्बिटल हो, वैकेंट डी ऑर्बिटल हो। दूसरी कंडीशन वैकेंट, एक सेकंड मैं इसको सही से लिख देता हूं, वैकेंट क्या हो, डी ऑर्बिटल हो, पहली स्टेबिलिटी की कंडीशन। अगर वैकेंट डी ऑर्बिटल ना हो तो वहां पे रेजोनेंस तो होनी ही चाहिए, रेजोनेंस तो होनी ही चाहिए। और तीसरी कंडीशन थोड़ी माइनर है पर इसको कंसीडर कर लिया जाता है, एटम क्या हो, इलेक्ट्रोनेगेटिव हो। एटम क्या हो, इलेक्ट्रोनेगेटिव हो। एटम क्या हो? इलेक्ट्रोनेगेटिव हो। एटम क्या हो दोस्तों? इलेक्ट्रोनेगेटिव हो। एटम क्या हो? इलेक्ट्रोनेगेटिव हो। ऐसे क्यों नहीं कर रहा? एटम क्या हो दोस्तों? इलेक्ट्रोनेगेटिव हो। मैं तीनों कंडीशन समझा देता हूं दोस्तों, आइए साथ बने रहिए दोस्तों। देखिए वैकेंट ऑर्बिटल हो, वैकेंट ऑर्बिटल हो मतलब क्या हो? खाली डी ऑर्बिटल। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप समझ लीजिए Cl negative, Br negative, I negative. अगर इन पे नेगेटिव चार्ज आया, अगर ये लिविंग ग्रुप की तरह काम करते हैं तो ये क्या होंगे? स्टेबल लिविंग ग्रुप होंगे, तभी तो वो छोड़कर जा रहे हैं। और दूसरा रेजोनेंस से भी स्टेबलाइज हो सकते हैं दोस्तों। जितनी भी हम ये एग्जांपल पढ़ते हैं ओएमएस वगैरह, ओटीएस वगैरह, ओएमएस वगैरह, ओटीएफ वगैरह, ये सारे हैं क्या? ओबीएस वगैरह, ये सारे हैं क्या? किसे, क्यों ये छोड़ के चले जाते हैं? मैं इनके स्ट्रक्चर से कहानियां समझाता हूं दोस्तों। देखना दोस्तों रेजोनेंस से कैसे स्टेबल होते हैं। मैं अगले पेज पर लेके चलता हूं कैसे leaving group, leaving group, leaving group कैसे रेजोनेंस से स्टेबलाइज हो सकता है। देखना दोस्तों, एग्जांपल समझते हैं, ओएमएस समझते हैं। ओएमएस का स्ट्रक्चर कैसा होता है? ओ पर नेगेटिव है, सी सल्फर, ओ सी, ये आपका क्या है? ओएमएस। अब देख लीजिए आप, पक्का समझ लीजिए इस चीजों को, क्या हो रही है यहाँ, रेजोनेंस ही तो हो रही है। और जैसे इसी के तरह स्ट्रक्चर है ओटीएफ, ओटीएफ भी कुछ ऐसा ही है। देख लीजिए ओटीएफ के स्ट्रक्चर को भी, क्या फर्क पड़ता है। ये लीजिए, ये मैंने बना दिया ओटीएफ का स्ट्रक्चर, ये भी क्या है? रेजोनेंस स्टेबलाइज है। और भी समझ लीजिए, ओबीएस को समझा देता हूं, ओबीएस भी ऐसा ही है। ये सारे स्ट्रक्चर दिमाग में बिठा लीजिए आपके। ओबीएस भी ऐसा ही है दोस्तों, ओबीएस भी ऐसा ही तो है। ये दोस्तों क्या हो गया? ओबीएस हो गया। <clears throat> ये क्या हो गया? ओबीएस हो गया। ओटीएस भी होता है, ओटीएस को भी देख लेते हैं क्या फर्क पड़ता है दोस्तों। ये लीजिए, ये लीजिए ओटीएस बना देता हूँ। ये सारों के सारों बहुत ज्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अपने दिमाग में इसको बिठा लेना दोस्तों। ये सारे क्या है? रेजोनेंस स्टेबलाइज क्या है? लिविंग ग्रुप है। ऐसे कह दिया जाता है ना जब सी के साथ क्या ओटीएस लगाओ और यहाँ पर क्या हो, एक न्यूक्लियोफाइल आ रहा हो। देखो आपने देखा होगा कि यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है और ओटीएस को क्या बाहर किया जाता है, क्योंकि ओटीएस क्या है यहाँ पर, क्योंकि ओटीएस या फिर कोई भी यहाँ पर ओटीएफ ओबीएस क्या है, ये गुड लिविंग ग्रुप है। ये कैसे हैं? गुड लिविंग ग्रुप। ये कैसे हैं दोस्तों? गुड लिविंग ग्रुप है, इसलिए ये क्या आसानी से बाहर आ जाते, बाहर निकल जाते हैं और न्यूक्लियोफाइल जाके वहां पर क्या अटैक कर देता है। अब एक और क्या रह गया हमारा, एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव हो, एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये थोड़ा क्या है, माइनर फैक्टर है, ये थोड़ा क्या है, माइनर फैक्टर। ऊपर वाले तो दो मेजर फैक्टर हैं और जो इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला है वो थोड़ा माइनर फैक्टर है। जैसे ओ पे नेगेटिव आ गया, फ्लोरीन पे नेगेटिव आ गया, जो भी इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, नाइट्रोजन पे नेगेटिव आ गया, ये थोड़े क्या है, माइनर फैक्टर। ज्यादा जो यूज होगा हमारा किसका होगा, या तो उनमें वे क्या हो, वैकेंट डी ऑर्बिटल होनी चाहिए, या फिर क्या हो जनाब, वो रेजोनेंस स्टेबलाइज हो। ये तो क्या होगी, लिविंग ग्रुप, न्यूक्लियोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल और लिविंग ग्रुप की कहानियां। आइए दोस्तों अब कहानियां चलती हैं इंटरमीडिएट पे, थोड़ा समझा देता हूं मैं इंटरमीडिएट के बारे में, थोड़ा डिटेल डिस्कशन करते हैं। इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट क्या होता है दोस्तों, देखो इंटरमीडिएट अभी तक हमने यही पढ़ा है कि क्या होता है इंटरमीडिएट, दो सब्सटेंस कंबाइन करे, वो तो हमने पढ़ दिया कि न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल कंबाइन करे, एक बीच में एक स्पीसीज बनी और यहाँ पे क्या हो गया जनाब, प्रोडक्ट फॉर्म्ड हो गया हमारा। यहाँ पे क्या हो गया, प्रोडक्ट फॉर्म्ड हो गया। जो स्पीसीज ये बीच में बनी ना जनाब, शॉर्ट टाइम के लिए जो स्पीसीज बीच में बनी, बीच में जो शॉर्ट टाइम वेरी थोड़े समय के लिए जो स्पीसीज बनी, उसी को नाम दिया जाता है क्या जनाब, इंटरमीडिएट का। उसी को ही क्या नाम दिया जाता है जनाब, इंटरमीडिएट का नाम दिया जाता है। जो रिएक्शन में क्या थोड़े समय के लिए बनती है और फिर किस में कन्वर्ट हो जाती है जनाब, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाती है, उसी को ही नाम दिया जाता है जनाब किसका, इंटरमीडिएट का। आपने बहुत सारे, आपने ये भी पढ़ा होगा कि इंटरमीडिएट स्पीसीज क्या होती है, एक तो शॉर्ट टाइम के लिए बनती है और क्या होती है जनाब, वेरी अनस्टेबल स्पीसीज होती है, वेरी अनस्टेबल स्पीसीज होती है। जैसे ही बनती है वो किस में कन्वर्ट हो जाती है जनाब, बोल तो दो, वो किस में कन्वर्ट हो जाती है, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाती है। क्या है, वेरी शॉर्ट टाइम के लिए बनती है और क्या है जनाब, वेरी अनस्टेबल स्पीसीज है। आपने बहुत सारे इंटरमीडिएट पढ़े होंगे, बोल तो दो, कार्बोकेटायन पढ़ा हमने, कार्बोकेटायन इंटरमीडिएट पे चर्चाएं करें तो आपने क्या पढ़ा, कार्बोकेटायन पढ़ा। थोड़ा इसको ऊपर ले चलते हैं, अच्छा ठीक है, थोड़ा इसको कहाँ करे कहाँ ना करे, क्योंकि मुझे इसके थोड़ा वो समझाना है इंटरमीडिएट के बारे में, तभी मुझे सोच रहा हूँ मैं साथ के साथ यहीं पे समझा देता हूँ थोड़ा।
अब थोड़ी जगह बनी है, बढ़िया अच्छी जगह बन गई है। दोस्तों हम कहाँ पर थे कि इंटरमीडिएट कौन कौन से होते हैं, इंटरमीडिएट कौन कौन से होते हैं, देखना दोस्तों ध्यान से समझना। इंटरमीडिएट सबसे पहला कार्बोकेटायन के बारे में हमने डिस्कस किया हुआ है, कैसा होता है कार्बोकेटायन, ये लीजिए कार्बोकेटायन। कार्बोकेटायन क्या है, हमने बात करी इंटरमीडिएट क्या है, एक कार्बोकेटायन एक इंटरमीडिएट है और क्या है ये अनस्टेबल है। क्यों अनस्टेबल है, एक तो जनाब ये क्या है चार्ज स्पीसीज है और दूसरा क्या है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। स्टेबिलिटी अनस्टेबिलिटी का रीजन देख लेना दोस्तों, अनस्टेबिलिटी का, क्योंकि इंटरमीडिएट को थोड़ा देखना ध्यान से समझना। इंटरमीडिएट क्या अनस्टेबल स्पीसीज, अनस्टेबल क्यों है, क्योंकि ये चार्ज है, पहला रीजन ये भी दे सकते हैं चार्ज है, और क्या है ऑक्टेट क्या है इलेक्ट इनकम्प्लीट है, इनकम्प्लीट ऑक्टेट, इनकम्प्लीट ऑक्टेट, ये भी किसकी है अनस्टेबिलिटी की निशानी है। ऐसे जनाब कार्बोएनायन की बात करता हूं, कार्बोएनायन की बात करते हैं। कार्बोएनायन क्या है बोलो यार, कार्बोएनायन क्या है, कार्बोएनायन कैसा है, चार्ज्ड है, चार्ज होने के कारण ही वो क्या है अनस्टेबल है दोस्तों, चार्ज होने के कारण ही तो वो क्या होता है अनस्टेबल है। जैसे ही मैं बात करूं, किसकी बात करूं, बोलो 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 बोलो, कि अगर मैं यहाँ पे रेडिकल की बात कर देता हूँ, रेडिकल भी अनस्टेबल है, रेडिकल भी अनस्टेबल है क्योंकि ये क्या है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, बोलो तो सही, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, डेफिशिएंट है, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है इसका, डेफिशिएंट भी है, एक, एक जो इस पे इलेक्ट्रॉन है वो भी यहाँ पे क्या करता है अनस्टेबिलिटी क्रिएट करता है दोस्तों। रेडिकल की बात होगी, बेंजाइन की बात कर लो, बेंजाइन भी क्या है अनस्टेबल स्पीसीज है। जो बेंजाइन की अनस्टेबिलिटी का रीजन क्या रह जाता है यहाँ पर क्या है बहुत भयंकर रिंग स्ट्रेन है दोस्तों, यहाँ पर क्या है रिंग स्ट्रेन होता है दोस्तों, इसकी वजह से बेंजाइन क्या है अनस्टेबल है। अब मान लीजिए हम कार्बाइन, कार्बीन की बात करते हैं, कार्बीन भी क्या है सिक्स इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, ये भी क्या जनाब अनस्टेबल स्पीसीज है, ये भी क्या है अनस्टेबल। ये थे कि इंटरमीडिएट, ये रीजन थे कि इंटरमीडिएट अनस्टेबल क्यों होते हैं, वो मैंने आपको क्या डिटेल में बता दिए हैं। आइए थोड़ा और डिस्कस करते हैं इंटरमीडिएट के बारे में, थोड़ा और डिटेल डिस्कशन करते हैं इंटरमीडिएट के बारे में ही। देखिए दोस्तों, मान लीजिए कोई भी रिएक्शन चली, मान लीजिए कोई भी रिएक्शन चली, ये आपका उस रिएक्शन का एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है। देख लीजिए दोस्तों, ये आपका क्या है उस रिएक्शन का एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है। अच्छी तरीके से सारी कहानियां समझाता हूँ, देखना दोस्तों, ये उसका क्या है एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है, अच्छे से समझाते हैं दोस्तों। ये लीजिए मैं एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम बनाता हूँ।
ये उसका क्या बन गया, एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम। कोई रिएक्शन चली और उसका क्या है, एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है। सारी कहानियां देखता हूँ, सारी कहानियां डिटेल में बताता हूँ। कोई रिएक्शन चली, ये उसका क्या है, एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है। Energy profile diagram, energy profile diagram, energy profile diagram में जो वाई एक्सिस पे लिया जाता है दोस्तों वो क्या लिया जाता है, एनर्जी, एनर्जी। और यहाँ पर जो एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे लिया जाता है वो कौन सा लिया जाता है जरा आप, रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स, रिएक्शन कोऑर्डिनेट। अब जनाब इतना ही लिखा जाता है। अब ये रिएक्शन कोऑर्डिनेट कौन कौन से हो सकते हैं, कोई वैसे पूछ ले ये रिएक्शन कोऑर्डिनेट कौन कौन से हो सकते हैं। ये रिएक्शन कोऑर्डिनेट या तो यहाँ पर क्या बॉन्ड एंगल होता है, बॉन्ड एंगल हो सकता है, या फिर यहाँ पे बॉन्ड लेंथ हो सकती है, कुछ भी लिया जा सकता है। बॉन्ड एंगल के विद रिस्पेक्ट टू लिया जाता है एनर्जी का, बॉन्ड लेंथ के विद रिस्पेक्ट टू लिया जाता है, और भी बहुत चीजें जिनके रिस्पेक्ट में क्या ये रिएक्शन कोऑर्डिनेट को देखा जाता है। अब जनाब ये रिएक्शन जो प्रोफाइल डायग्राम है वो कहना क्या चाहता है उसको जरा ध्यान से देखना, उसको जरा गौर से समझना। ये रिएक्शन प्रोफाइल डायग्राम कहना क्या चाहता है, एक चीज ये है, एक चीज ये है, ये पांच चीजों को हमने समझना है जहां पे मैंने डार्क किया है। जनाब हुआ क्या, यहाँ पे क्या थे अपने रिएक्टेंट थे, जहां से क्या रिएक्शन चली, लास्ट कहाँ खत्म होती है रिएक्शन, प्रोडक्ट पर खत्म होती है। ऐसा ही होता है, रिएक्शन चलती है रिएक्टेंट से, खत्म कहाँ हो जाती है जनाब, प्रोडक्ट पे जो खत्म हो जाती है। अब दोस्तों ये बीच वाली स्पीसीज को हमने देखना है, ये बीच जो स्पीसीज बन रही है जनाब ये क्या बन रही है, देखो जनाब ये हमारा बीच में क्या बन रहा है, इंटरमीडिएट। देखना ध्यान से मैं क्या क्या चीजों को लिख रहा हूँ। ये मेरा क्या इंटरमीडिएट बना, और जो ये और ये है ना दोस्तों, यही इंपॉर्टेंट है, ये क्या मेरी बनी T S, T S one, T S two. अब आप सवाल उठाएंगे जनाब क्या है टी एस वन और क्या है टी एस टू, आइए मैं समझा देता हूं। इंटरमीडिएट तो पढ़ लिया, अब टी एस वन समझते हैं और T S two. T S one क्या है जनाब, ट्रांजिशन स्टेट। My goodness, क्या बला है ट्रांजिशन स्टेट। दुनिया पूछना चाहती है क्या है ट्रांजिशन स्टेट, क्यों डिफरेंस है, क्या ट्रांजिशन स्टेट, मन में सवाल उठा क्या ट्रांजिशन स्टेट और इंटरमीडिएट एक है क्या, बोलो यार क्या ट्रांजिशन स्टेट और इंटरमीडिएट एक है, क्या है ट्रांजिशन स्टेट, फिर क्यों इंटरमीडिएट से डिफरेंट है, क्या इनमें डिफरेंस है, कितने समय के लिए बनती है, है क्या दोस्तों। आइए क्या रिएक्शन के लिए जरूरी है, ढेर सारे सवाल, आइए मैं जवाब देता हूं, बोर्ड पर देखना दोस्तों। ट्रांजिशन स्टेट क्या कह दिया जाता है, ट्रांजिशन स्टेट के बारे में कह दिया जाता है जनाब, ये क्या है, ट्रांजिशन स्टेट होती है दोस्तों जहाँ वो स्टेट जहाँ पे क्या हो, बॉन्ड फॉर्म्ड हो रहे हो और क्या हो, बॉन्ड ब्रेक हो रहे हो, ऐसी स्टेट जहाँ पे क्या हो रहे हो, बॉन्ड क्या हो रहे हो दोस्तों, बॉन्ड क्या हो रहे हो, फॉर्म्ड हो रहे हो। देख लीजिए दोस्तों, और वहाँ पर क्या हो रहे हो, बॉन्ड क्या हो रहे हो, ब्रेक हो रहे हो। अगर कोई ऐसी स्टेट है दोस्तों, अगर कोई ऐसी स्टेट है तो उसी स्टेट को क्या नाम दिया जाता है जनाब, ट्रांजिशन स्टेट का नाम दिया जाता है। आइए मैं डिटेल में थोड़ी इसकी चर्चाएँ करता हूँ। देखना दोस्तों, एक रिएक्शन से समझते हैं कहानियों को। देख लीजिए, मान लीजिए एक कार्बन है, यहाँ लीजिए ये मैंने क्या चार एटम बना दिए, यहाँ पर क्या एक एक्स लिविंग ग्रुप लगा दिया। अब ध्यान से देखना दोस्तों, देख लीजिए आप दोस्तों, देख लीजिए बस, देखना न्यूक्लियोफाइल आता है, देखना देखना एक एक चीजों को देखना ध्यान से। न्यूक्लियोफाइल आएगा, इस पे जुड़ जाएगा, कैसी बीच में स्टेट बनेगी ये लीजिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये लीजिए एक कार्बन, एक्स वैसा का वैसा, ये लीजिए ऐसा, और न्यूक्लियोफाइल क्या जनाब आके यहाँ पर जुड़ गया। अब क्या हुआ, अगली कंडीशन में क्या हुआ, रिएक्शन आगे चली, रिएक्शन आगे चली, ये लीजिए आपका एक्स क्या हो गया, बाहर निकलना शुरू हो गया और न्यूक्लियोफाइल क्या आके जुड़ गया, और लास्ट एंड प्रोडक्ट क्या हुआ, अभी देखना मैं सारी कंडीशन को समझाऊँगा कैसे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। देखना दोस्तों मैंने क्या करा, अब मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। देखो देखो मैंने क्या करा, न्यूक्लियोफाइल सबसे पहले कोई मेरे पास क्या था, एक रिएक्टेंट था, बिल्कुल जी एक रिएक्टेंट था, बिल्कुल जी एक रिएक्टेंट था, उस पे क्या करा, न्यूक्लियोफाइल ने अटैक करा। अब स्टेट को देखना जरा ध्यान से दोस्तों, स्टेट को देखना, यहाँ पर क्या बॉन्ड क्या ना कंप्लीट फॉर्म्ड हुआ है, क्योंकि कंप्लीट फॉर्म्ड बॉन्ड को तो हमने ऐसे सॉलिड लाइन से दिखा रखा है, सॉलिड लाइन को किससे दिखा रखा है कि यहाँ पे क्या है, कंप्लीट बॉन्ड फॉर्म्ड है। और जो ये डॉटेड लाइन है ना दोस्तों, ये क्या बना रही है, ना तो यहाँ पे बॉन्ड फॉर्म्ड हुआ और ना ही पूरी तरह क्या है जुड़ा है, मतलब क्या है बीच की स्टेट को दिखा रही है, अबाउट टू फॉर्म्ड और अबाउट टू ब्रेक को दिखा रही है, मतलब क्या कंप्लीट वो जुड़ा नहीं है। और जो अगर बॉन्ड कंप्लीट जुड़ा नहीं है तो इसी स्टेट को क्या नाम दिया जाता है जनाब, ट्रांजिशन स्टेट का नाम दिया जाता है। इसी स्टेट को क्या नाम दिया जाता है जनाब, ट्रांजिशन स्टेट का नाम दिया जाता है। और इधर भी देख लीजिए, यहाँ पे एक्स क्या, ये तो पूरी तरह न्यूक्लियोफाइल जुड़ गया, ये तो कंप्लीट बॉन्ड हो गया, ये भी कंप्लीट बॉन्ड हो गया, ये भी कंप्लीट बॉन्ड हो गया, लेकिन यहाँ पे क्या पार्शियली ब्रेक हुआ है, कंप्लीटली ब्रेक नहीं हुआ। अगर कंप्लीटली बॉन्ड टूट जुड़ा नहीं, कंप्लीटली बॉन्ड ब्रेक हुआ नहीं, तो इसी को नाम दिया जाता है जनाब क्या, ट्रांजिशन स्टेट का। इसी को ही नाम दिया जाता है जनाब क्या, ट्रांजिशन स्टेट का। ये ट्रांजिशन स्टेट वन हो गई, ये ट्रांजिशन स्टेट क्या टू हो गई। This is your called transition state. ये था ट्रांजिशन स्टेट। इंटरमीडिएट में तो क्या कंप्लीट बॉन्ड फॉर्म्ड होते हैं, ये देख लीजिए, ये पॉजिटिव, ये क्या है इंटरमीडिएट है, यहाँ पे कोई बॉन्ड ब्रेक या टूटता हुआ नजर आ रहा है। आप डिफरेंस की बात कर रहे थे, आप डिफरेंस की बात कर रहे थे, आप डिफरेंस की बात कर रहे थे तो जनाब यही डिफरेंस है, उसमें बॉन्ड और ब्रेक टूटते नजर आ रहे हैं, लेकिन क्या पॉजिटिव इसमें कोई बॉन्ड टूटता या बनता नजर आ रहा है? नहीं, यहाँ पे सारे कंप्लीट बॉन्ड है। तो इसको क्या दिया जाता है? इंटरमीडिएट। और दूसरी जो स्टेट है उनको क्या नाम दिया जाता है जनाब? ट्रांजिशन स्टेट का नाम दिया जाता है। I hope अब आपको क्लियर होगा। थोड़ा और डिस्कस करते हैं दोस्तों ट्रांजिशन स्टेट के बारे में, थोड़ा और डिस्कस कर लेते हैं ट्रांजिशन स्टेट के बारे में। देखो ट्रांजिशन स्टेट के बारे में एक लाइन कह दिया जाता है जनाब, every reaction, every reaction, every reaction, ध्यान से देखना इस लाइन को, every reaction must have, must have transition state, every reaction must have transition state, but, but, but not compulsory, but not compulsory that, but not compulsory that they have intermediate. English बना लेना, इंग्लिश अपने को इतनी आती नहीं है, आप तो केमिस्ट्री समझाने आए हैं यहाँ, हम तो यहाँ केमिस्ट्री समझाने आए हैं, भावनाओं को समझना क्या कहना चाहता हूँ दोस्तों मैं। Every reaction must have transition state, ये कहना चाहता है दुनिया में कोई ऐसी रिएक्शन है नहीं दोस्तों, दुनिया में कोई ऐसी रिएक्शन है नहीं कि जो रिएक्शन बिना ट्रांजिशन स्टेट के जाए। मतलब क्या है, क्या कहना चाहता हूं ये समझना दोस्तों कि कोई भी रिएक्शन क्या बिना इंटरमीडिएट के तो जा सकती है। लास्ट लाइन देखो, the reaction not compulsory have intermediate, ऐसा जरूरी नहीं है कि रिएक्शन में इंटरमीडिएट बने ही बने, इंटरमीडिएट का कोई जरूरी है, बने ना बने कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसी कोई रिएक्शन नहीं जो बिना ट्रांजिशन स्टेट के चली जाए। ट्रांजिशन स्टेट तो कंपलसरी है, बनेगी बनेगी। नोट कर लीजिए इस पॉइंट को, नोट डाल के लिख लीजिए कि ऐसी कोई रिएक्शन नहीं जो बिना ट्रांजिशन स्टेट के चली जाए। फिर से बोल रहा हूं मैं इस बात को, ऐसी कोई रिएक्शन नहीं जो बिना ट्रांजिशन स्टेट के चली जाए, और ऐसी कोई रिएक्शन जरूरी नहीं कि वहां पे इंटरमीडिएट बन जाए। इंटरमीडिएट का बनना ना बनना कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन ऐसी रिएक्शन नहीं जाएगी जहां पे ट्रांजिशन, ट्रांजिशन स्टेट तो बनेगी ही बनेगी, लेकिन ये जरूरी नहीं कि वहां इंटरमीडिएट बने। तो कंपलसरी है ट्रांजिशन स्टेट को बनना ही है, लेकिन ये कंपलसरी नहीं कि वहां इंटरमीडिएट भी हो। इंटरमीडिएट बनना ना बनना कोई कंपलसरी नहीं है, लेकिन इस बात को नोट कर लीजिए, इस बात को नोट कर लीजिए, अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि ट्रांजिशन स्टेट का बनना बहुत जरूरी है एक रिएक्शन के लिए। एक रिएक्शन के लिए ट्रांजिशन स्टेट का बनना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ये लीजिए, इस बात को नोट कर लीजिए आप दोस्तों, इस बात को पक्का नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने ये बॉक्स में लिख दिया, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं इस पे स्टार भी मार्क कर देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसको याद रखना दोस्तों जिंदगी में। इसलिए एक, एक फॉर्मूला भी थोड़ा सा दे दिया जाता है, एक फॉर्मूला भी दे दिया जाता है, number of, Transition state is equal to one plus number of intermediate. Number of transition state is equal to number of transition state is equal to one plus में number of intermediate. Number of transition state is equal to one plus में नंबर ऑफ इंटरमीडिएट। ये होगी कहानियां समाप्त हो चुकी है इंटरमीडिएट के बारे में, ट्रांजिशन स्टेट के बारे में। अब कहानियां शुरुआत होती हैं दोस्तों, नेक्स्ट कहानियां जो स्टार्ट होंगी हमारी इंटरेक्शन की। नेक्स्ट कहानियां स्टार्ट होंगी इंटरेक्शन की, कैसे न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल में इंटरेक्शन होगी और क्या बॉन्ड फॉर्म होंगे। यही तो समझना है हमारे को दोस्तों, कैसे इंटरेक्शन होगी और कैसे बॉन्ड फॉर्म्ड होंगे। ये तीन कहानियों से समझाई जाती हैं दोस्तों, दुनिया में तीन थ्योरी से समझाया जाता है कि कैसे उनमें इंटरेक्शन होगी। इनमें से एक ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दो की ज्यादा इंपॉर्टेंस है नहीं, फिर भी मैं आपको कहानियां नॉलेज के लिए बता के चलता हूँ। सबसे पहले जनाब कौन सी आती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन। इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन, कई लोग इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन से समझाते हैं, फर्जी हैं एकदम जो इसको बता के चले जाते हैं। दूसरे हैं एच एस ए बी, ये भी हम्म, मजेदार, थोड़ा तो कहीं काम आ जाती है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो सबका बाप है, वो कौन है जनाब आज के जमाने में, एमओटी, मोट। एमओटी से जो कहानियां समझाई जाएंगी वो क्या सदाबहार कहानियां होंगी, यूनिवर्सल है। ये दो थ्योरी फिर भी थोड़ी कम है, ये तो क्या है मतलब पांच पापा है सबके, पापा है पापा, ये सबके क्या है, पापा है पापा है मोटी। ये तो फिर भी थोड़ा कम है, ये तो फिर भी चल उन्नू मुन्नू है, जरा सा पढ़ के निकल जाएंगे। लेकिन इसको हम क्या पढ़ेंगे, इसको हम क्या पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। इसको हम क्या पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। इसको तो उन्नू मुन्नू करके चले जाएंगे दोस्तों, इसको तो उन्नू मुन्नू करके चले जाएंगे। और इसको क्या, एमओटी को हम क्या पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे दोस्तों। आइए मैं क्या करके थ्योरी एक्सप्लेन करनी शुरुआत करता हूँ आपको। मैं क्या करके एक्सप्लेन कर देता हूँ थ्योरी को। एक सेकंड में ये लाइन लगा दूँ तो आपको, जब मैं फोटो के नीचे अपनी ना लिख पाऊँ, एक लाइन लगा देता हूँ दोस्तों मैं। देखना दोस्तों, सबसे पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन कुछ भी नहीं है, बच्चा भी जानता है इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन के बारे में। तो सबसे पहले फटाफट से इनको कवर करते हैं और आगे निकल जाते हैं दोस्तों। इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन क्या है, बच्चा भी जानता है। पॉजिटिव नेगेटिव की इंटरेक्शन कहीं हो रही हो और उसके बेस पे समझाया जाए बॉन्ड फॉर्मेशन, उसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन कहते हैं। बिल्कुल इसमें हल्का हल्का मैं बता के चलूंगा पॉजिटिव एंड नेगेटिव की इंटरेक्शन, क्योंकि जरूरी है नहीं ज्यादा, इसलिए मैं इसको ज्यादा कवर कर नहीं पा रहा, इसको लोग समझा के चले जाते हैं। तो क्या न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल पे नेगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रोफाइल पे पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज की इंटरेक्शन हुई, क्या हो गया, बॉन्ड फॉर्म्ड हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया, प्रोडक्ट फॉर्म्ड हो गया। इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन इतना ही समझ लीजिए, कोई ज्यादा इंपॉर्टेंस है नहीं। एच एस ए बी को समझ लीजिए थोड़ा, एच एस ए बी को प्रिंसिपल समझ लीजिए, एच एस ए बी को वैसे हमारे रिएक्शन मैकेनिज्म में इतना काम उसका आने वाला है नहीं। ये एच एस ए बी क्या है, hard soft acid base interaction, hard so hard hard soft acid base interaction, hard soft acid base interaction. ज्यादा इंपॉर्टेंस इसकी भी नहीं है, इसलिए मैं फटाफट से बता के ऊपर से छलांग मार के चला जाऊंगा, इसके कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। मान लीजिए कोई क्या कहता है, हार्ड वाला किसके साथ बॉन्ड बनाएंगे, हार्ड वाले के साथ, सॉफ्ट वाले किसके साथ बॉन्ड बनाएंगे, सॉफ्ट वाले के साथ। ये इंटरेक्शन क्या, यहाँ पे भी प्रोडक्ट फॉर्म्ड हो जाएगा, यहाँ पर भी प्रोडक्ट फॉर्म्ड हो जाएगा। मैं ऊपर ऊपर से कहानी बता के चल रहा हूँ। अगर हार्ड वाला सॉफ्ट के साथ आया तो यहाँ पर क्या होगा, कोई बॉन्ड फॉर्म नहीं होगा। अगर सॉफ्ट वाला हार्ड के साथ आया तो यहाँ पर भी कोई बॉन्ड फॉर्म्ड होंगे नहीं। इसलिए ये क्या है, दिस ये क्या है, इतनी सी क्या है, एच एस ए बी थ्योरी है। ये भी हमारे लिए खास इंपॉर्टेंस है नहीं। जो खास इंपॉर्टेंस है दोस्तों, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है, वो कौन सी आज के जमाने में चल रही है जनाब, M O T, molecular orbital theory, molecular, molecular orbital theory, molecular orbital theory बोल तो दो यार। मॉलिक्यूलर भर भर के आपने इनऑर्गेनिक में पढ़ा है, आज वही इनऑर्गेनिक का यूज कहाँ हो रहा है दोस्तों, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। एमओटी भर के ही पढ़ी है आपने, भर के पढ़ी है, झूठ मत बोलना। दो कंबाइन होते थे, दो एटम कंबाइन हुई, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बने, कैसे कैसे, एक क्या बनता था जनाब, बॉन्डिंग, हाँ हाँ, एक क्या बनता था बॉन्डिंग, और दूसरा क्या बनता था एंटी बॉन्डिंग। एक बॉन्डिंग बन रहा है और दूसरा क्या था एंटी बॉन्डिंग। सिग्मा बने तो सिग्मा से रिप्रेजेंटेशन, इसका क्या ऊपर स्टार बनते हैं, पाई बना तो पाई से, और नीचे क्या ऊपर क्या पाई स्टार। एंटी बॉन्डिंग को स्टार से रिप्रेजेंट किया जाता है और जो बॉन्डिंग है उसको सिग्मा पाई जो बॉन्ड बन रहा है डायरेक्ट उसे रिप्रेजेंट किया जाता है। ऐसा ही पढ़ा हमने क्या एमओटी के बारे में। अब क्या यूज है, ये तो हम इनऑर्गेनिक में डिटेल में पढ़ के आए हैं, ये तो हमने क्या इनऑर्गेनिक में मतलब चार्ट ली थी, इनऑर्गेनिक में हमने इसको चार्ट लिया था। अब इसका क्या है यूज पढ़ना है दोस्तों हमें, तो इसका क्या है यूज पढ़ना है। एमओटी का क्या यूज है किसमें, क्या यूज है किसमें, ऑर्गेनिक के बॉन्ड फॉर्मेशन में। जो इसका यूज एक्सप्लेन करेगा, ओह my goodness, जो इसका यूज एक्सप्लेन करेगा, जो इसका यूजेस को बताएगा, वो कौन सी अप्रोच है जनाब, होमोलूमो। होमोलूमो की इंटरेक्शन, यही इसी का था इंतजार, होमोलूमो की इंटरेक्शन, my goodness, इसी को ही तो भला भला, इसी के ही तो बेस है सारी कहानियां, इसी पे मरती है दुनिया, इसलिए मरती है, इसी पे मरती है, तभी तो ये फेमस है क्या, होमो लूमो के इंटरेक्शन होते हैं। क्या होता है होमो, क्या होता है लूमो, और फिर इनकी इंटरेक्शन पे चले जाएँगे दोस्तों। आइए अगली स्लाइड पर चलते हैं, आइए अगली स्लाइड पर चलते हैं दोस्तों। क्या होते हैं होमो लूमो इंटरेक्शन, बड़ा इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है, ध्यान से सुनना। होमो लूमो की इंटरेक्शन, होमो लूमो की इंटरेक्शन। सबसे पहले होमो को देखते हैं। होमो क्या है? HOMO highest occupied, highest occupied molecular orbital, highest occupied molecular orbital. बहुत बढ़िया दोस्तों। लूमो क्या है अभी समझाता हूँ, वेट तो कर, रुक तो जाओ। लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड, लोवेस्ट अन, लोवेस्ट, अरे स्पेलिंग देख लेना यार, लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड, डबल सी है क्या, lowest unoccupied molecular, molecular orbital. My goodness, समझा दीजिए सारी चीजों को। होमो है हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, लूमो है लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। आइए फिर कहानियों को चार एग्जांपल से समझते हैं दोस्तों। ये लीजिए, मैं आपके सामने बॉन्डिंग ऑर्बिटल बना देता हूँ, चार से समझा देता हूँ, चार एग्जांपल पढ़ेंगे और सारी कहानियाँ होमो लूमो की आपके हाथ में होंगी दोस्तों। देखना क्या समझाना चाहता हूँ, समझना, समझना दोस्तों क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। पहले सबसे पहले होमो को समझते हैं। होमो क्या है? Highest occupied molecular orbital. Highest मतलब सबसे ऊपर, अपर वाला, सबसे अपर वाला, सबसे अपर वाला, हाईएस्ट अपर वाला। और ऑक्यूपाइड क्या है दोस्तों? भरा हुआ, फील्ड, सबसे ऊपर वाला हो और क्या हो, फील्ड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हो, सबसे ऊपर वाला और फील्ड, सबसे ऊपर वाला और फील्ड। पहले फर्स्ट वाले एग्जांपल में देखो दोस्तों, सबसे ऊपर वाला और फील्ड यही दिख रहा है मुझे, सबसे ऊपर वाला और फील्ड, यही किसका काम करेगा जनाब? होमो। ये है हमारा होमो, ये है हमारा होमो। दूसरे एग्जांपल में देखते हैं, सबसे ऊपर यही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है और भरा भी हुआ है, तो ये हमारा किसका काम करेगा? होमो का। तीसरे में एग्जांपल में बात करते हैं, सबसे ऊपर और भरा हुआ, ये किसका काम करेगा जनाब? होमो का। अब इसमें देख लीजिए लास्ट एग्जांपल में, ये हमारा काम किसका करेगा जनाब? होमो का काम करेगा। I hope आपको समझ में आया होगा। सबसे ऊपर वाला देखना है और क्या भरा हुआ देखना है, वो क्या है हमारा HOMO. What about LUMO, what about LUMO?
लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड, लोवेस्ट मतलब सबसे बिलो वाला, बोलो यार सबसे बिलो वाला, और अनऑक्यूपाइड मतलब वैकेंट, खाली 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 ओ प्याली, खाली खाली, और सबसे नीचे वाली, ये सबसे नीचे और क्या है खाली, यही तो हमारा किसका काम करेगा जनाब, लूमो का। ये वाला खाली और सबसे नीचे वाला है ही इसमें एक, तो ये किसका काम करेगा, लूमो। क्या ये थर्ड में एग्जांपल है कोई लूमो? क्या थर्ड में कोई लूमो? अरे भरे हुए नहीं दोस्तों, खाली देखना है, तो लूमो के आगे लगा दो काटा, कोई लूमो नहीं। फोर्थ एग्जांपल, यस खाली दिख रहा है और सबसे नीचे वाला भी है, तो ये किसका काम करेगा जनाब, लूमो का। ये था क्या जनाब, होमो लूमो के इंटरेक्शन। होमो इंटरेक्शन नहीं, अभी क्या बताया मैंने, होमो बताया और क्या बताया, लूमो बताया। आइए अब इंटरेक्शन पे चलते हैं दोस्तों, अब इंटरेक्शन पे चलते हैं दोस्तों। ये लीजिए मैं क्या बनाता हूँ, ये लीजिए मैंने अपने ऑर्बिटल बना दिए हैं दोस्तों, ऑर्बिटल बना दिए हैं दोस्तों। ये लीजिए मैंने ऑर्बिटल बना दिए हैं दोस्तों। अब देखो वन टू थ्री, ये लीजिए दोस्तों। अब ध्यान से समझना दोस्तों, अब ध्यान से समझना दोस्तों। अब ये एक ये सब्सटेंस, अब जो हमारे हम दो सब्सटेंस पढ़ेंगे, इनिशियली दो सब्सटेंस रिएक्ट करते हैं। मान लीजिए ये रिएक्टेंट, ये भी हमारा रिएक्टेंट। अब दो रिएक्टेंट को आपस में कंबाइंड करना है। अब देखो जनाब हमने क्या बात करी थी, सच बताना भूल मत जाना, कसम है तुम्हें, कसम है तुम्हें, भूल मत जाना। हमने क्या कहा था, भरे हुए और सबसे ऊपर वाले क्या से कौन, होमो, सबसे नीचे वाला और खाली लूमो। और जैसे ही क्या हुआ, और जैसे ही क्या हुआ, होमो के इलेक्ट्रॉन कहा लूमो में आए, ये एनर्जी गैप है इसमें। होमो के इलेक्ट्रॉन लूमो में आए, जैसे ही होमो के इलेक्ट्रॉन लूमो में आए, इसी को क्या कह दिया जाता है, इंटरेक्शन। कैसी इंटरेक्शन, होमो लूमो इंटरेक्शन। और जैसे ही ये होमो लूमो इंटरेक्शन हुई, जैसे ये रिएक्ट इंटरेक्शन हुई, हमारे पास क्या बन गया दोस्तों, प्रोडक्ट फॉर्मेशन। यही तो देखो देखो होमो क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच, इलेक्ट्रॉन है उसके ऊपर कहाँ डालेगा, खाली, खाली कौन, लूमो। होमो के इलेक्ट्रॉन लूमो में गई, इसी में क्या हुआ ये होमो लूमो इंटरेक्शन। और जैसे ही होमो लूमो इंटरेक्शन हुई, हमारे पास क्या हो गए, प्रोडक्ट फॉर्म हो गए। अरे अरे समझो, अरे समझो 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 इस बात को समझो, अरे समझ समझ इस बात को, इस बात को समझ। जो तूने न्यूक्लियोफाइल कहा था, जो तूने न्यूक्लियोफाइल कहा था, अरे शुरू में बोल, शुरू में बोल, न्यूक्लियोफाइल क्या था, क्या था, कहा था, इलेक्ट्रॉन रिच। न्यूक्लियोफाइल कैसा, इलेक्ट्रॉन रिच। न्यूक्लियोफाइल कैसा, इलेक्ट्रॉन रिच। न्यूक्लियोफाइल कैसा, ये न्यूक्लियोफाइल ही तो है होमो, और ये तेरा लूमो कौन है, इलेक्ट्रोफाइल। अरे ध्यान का मतलब कैसे बोलूं, कैसे ही बोलूं, कहाँ की कहानियां कहाँ घुमा दी। होमो लूमो को किससे इंटरेक्ट कर दिया, होमो लूमो को किससे ज्वाइन कर दिया, किससे, अरे बोल तो दो, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल से। कहाँ न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल की गंदी कहानियों में फंसे पड़े थे और कहाँ उनको सुंदर कहानियों से समझा दिया। होमो न्यूक्लियोफाइल कैसा इलेक्ट्रॉन रिच, वो होमो, और इलेक्ट्रोफाइल कैसा भिखारी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, तो उसको क्या बोल दिया, लूमो। इंटरेक्शन हुई, गुलू गुलू हुआ। इलेक्ट्रोस्टैटिक थ्योरी क्या कहती थी, न्यूक्लियोफाइल पे नेगेटिव, इलेक्ट्रोफाइल पे पॉजिटिव चार्ज, फर्जी कहानियां। लेकिन असली कहानियां किसने समझाई, होमो लूमो इंटरेक्शन। जैसे ही होमो लूमो इंटरेक्शन हुई और क्या हो गया दोस्तों, प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो गया। आइए थोड़ी कहानियों को आगे ले चलते हैं। अब क्या हो गया जनाब, अब क्या हो गया, आगे थोड़ी कहानियों को ले चलते हैं। अब देखो दोस्तों क्या हुई, होमो लूमो की इंटरेक्शन। अब हमारा होमो क्या बन गया, हमारा होमो कौन है, बोलो हमारा होमो कौन है, न्यूक्लियोफाइल। हमारा होमो कौन है, न्यूक्लियोफाइल, जो कि क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच। अरे बोल तो दो यार, जो कि क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच। हमारा लूमो क्या है, इलेक्ट्रोफाइल। अरे लूमो क्या है, इलेक्ट्रोफाइल। अरे बोलो यार, लूमो क्या, इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, दोनों की इंटरेक्शन बॉन्ड फॉर्मेशन, दोनों की इंटरेक्शन बॉन्ड इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। अब कंडीशन क्या है, condition for bond, condition for HOMO LUMO interaction. गजब की, गजब का टॉपिक, गजब का टॉपिक, कोई नहीं बता के जाएगा, मैं ही बता रहा हूँ। For condition for HOMO LUMO interaction, condition for HOMO LUMO interaction, HOMO LUMO की इंटरेक्शन के लिए कंडीशन क्या है, अरे बोलो पापियो, होमो लूमो के इंटरेक्शन के लिए कंडीशन क्या है। अगर मुझे क्या है, एक्चुअली होमो लूमो इंटरेक्शन क्या है, होमो लूमो इंटरेक्शन क्या है, ये होमो है मान लीजिए, ये क्या है, लूमो है, यही तो है। होमो के इलेक्ट्रॉन कहाँ, लूमो में चले जाएं, होमो के इलेक्ट्रॉन लूमो में चले जाएं, यही क्या है, होमो लूमो इंटरेक्शन। और कंडीशन क्या होनी चाहिए, ध्यान से सुनना, कंडीशन क्या होनी चाहिए, अगर मुझे होमो लूमो इंटरेक्शन करवानी है, अगर मुझे होमो लूमो इंटरेक्शन करवानी है इजिली, तो कंडीशन क्या होनी चाहिए, जो ये एनर्जी गैप है ना दोस्तों, जो ये एनर्जी गैप है, my goodness कैसे बोलूं, बोल भी नहीं पा रहा हूँ, जो ये क्या है, एनर्जी गैप है ना दोस्तों, जो ये एनर्जी गैप है ना दोस्तों, ये एनर्जी गैप क्या होना चाहिए, लेस होना चाहिए। My goodness, this is your condition, this is your condition. जो कंडीशन क्या है, कंडीशन क्या है, अरे नोट कर लो मूर्खो, कंडीशन क्या है, जो होमो लूमो का गैप है, एनर्जी गैप है, जो ये एनर्जी गैप, ये एनर्जी गैप, ये एनर्जी गैप, ये एनर्जी गैप क्या होना चाहिए दोस्तों, लेस होना चाहिए। ये एनर्जी गैप कैसा होना चाहिए, my goodness कैसा होना चाहिए दोस्तों, लेस एनर्जी गैप होना चाहिए। कैसा होना चाहिए बोल तो दो, ये एनर्जी गैप क्या होना चाहिए, लेस होना चाहिए। अब सवाल तो ये है, अब सवाल ये है कि ये एनर्जी गैप कैसे कम हो सकता है, my goodness ये एनर्जी गैप कैसे कम हो सकता है। अगली स्लाइड पे चलता हूँ, अगली स्लाइड पे चलता हूँ। हाउ ये एनर्जी गैप कैसे डिक्रीज हो सकता है, एनर्जी गैप कैसे डिक्रीज हो सकता है।
My goodness, energy gap कैसे क्या हो सकता है, डिक्रीज हो सकता है। अब ये है हमारा होमो, ये है हमारा लूमो, एनर्जी गैप ज्यादा, अब एनर्जी गैप को कम करना है तो दो कंडीशन लगा सकता हूं मैं दोस्तों। दो कंडीशन क्या लगा सकता हूं, या तो क्या होमो की एनर्जी इंक्रीज कर दूं, होमो की क्या कर दूं दोस्तों, एनर्जी इंक्रीज कर दूं, होमो की एनर्जी को क्या कर दूं, इंक्रीज कर दूं, my goodness, या तो होमो की एनर्जी को इंक्रीज कर दूं या फिर दूसरा खेला खेल दूं मैं क्या, लूमो की एनर्जी को डिक्रीज कर दूं, होमो की एनर्जी को इंक्रीज कर दूं या फिर क्या कर दूं, लूमो की एनर्जी को, अरे बोलो लूमो की एनर्जी को क्या कर दूं, डिक्रीज कर दूं। दो खेले खेले जा सकते हैं, या तो होमो की एनर्जी को इंक्रीज किया जा सकता है या फिर क्या दोस्तों लूमो की एनर्जी को डिक्रीज। लूमो की एनर्जी कम होगी तो भी क्या, मान लीजिए, देखो देखो समझाता हूँ, दोनों केस को समझाता हूँ, दोनों केस को ध्यान से समझना। होमो की एनर्जी इंक्रीज हुई, अगर होमो की एनर्जी इंक्रीज हुई दोस्तों, होमो की एनर्जी इंक्रीज हुई, अगर होमो की एनर्जी इंक्रीज हुई, देखो देखो सबसे पहले यहाँ था, देखो होमो, ये लूमो, अगर होमो की एनर्जी इंक्रीज होगी यहाँ होगी और लूमो की तो वहीं की वहीं, तो क्या होगा, पहले इतना गैप था दोस्तों, अब क्या होगा, इतना गैप हो गया, एनर्जी क्या हो गई, अरे एनर्जी क्या हो गई, एनर्जी क्या हो गई, डिक्रीज हो गई, एनर्जी क्या हो गई, डिक्रीज हो गई, एनर्जी डिक्रीज हो गई, तो ये फेवर करेंगी किसको दोस्तों, ये फेवर करेंगी होमो लूमो के इंटरेक्शन। होमो लूमो के इंटरेक्शन क्या होंगे, इजी होंगे। ये किसको फेवर करेंगी दोस्तों, होमो लूमो के इंटरेक्शन, ये किसको फेवर करेंगे दोस्तों, होमो लूमो के इंटरेक्शन। अगर दूसरे खेल समझ लीजिए, उसका उल्टा समझ लीजिए, देखो देखो अगर होमो की एनर्जी सेम, अगर होमो की एनर्जी सेम रहती है और लूमो की एनर्जी डिक्रीज हो जाती है दोस्तों, तब भी क्या हुआ, अरे तब भी क्या हुआ, एंड रिजल्ट तो मुझे क्या बना, एनर्जी डिक्रीज, एनर्जी डिक्रीज। अगर एनर्जी डिक्रीज तो क्या होगा, अच्छे इजी होमो लूमो के इंटरेक्शन होंगे, इजी क्या होंगे, होमो लूमो के इंटरेक्शन होंगे। बोल तो दो क्या होंगे, इजी होमो लूमो, यही तो था खेला, तो यही रुका पड़ा था। कैसे एनर्जी को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, होमो की एनर्जी बढ़ा के और लूमो की एनर्जी कम करके हम क्या कर सकते हैं, लूमो की एनर्जी कम करके हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, बोल तो दो, इंटरेक्शन को पॉसिबल बना सकते हैं। अब सवाल है दोस्तों, अब क्वेश्चन क्या है, how we increase the energy of HOMO, how we increase the energy of HOMO, सवाल तो यही है दोस्तों, अरे खतरनाक सवाल तो यही है, how we increase the energy of HOMO, how we increase the energy of HOMO और how we decrease the energy of LUMO, how we How we decrease. बड़ा सवाल तो मजेदार सवाल, अरे यही पता लग गया तो इंटरेक्शन ही नहीं करवा दूंगा मैं, यही तो है खेला। How we decrease energy of LUMO. अगर इसका पीछे का कहानियां पता लगी, इसके पीछे का रीजन, इसके पीछे कैसे करवा सकता हूं, तो सारा क्या हो जाएगा, होमो लूमो इंटरेक्शन इजीली हो जाएंगे, होमो लूमो के इंटरेक्शन इजी हो जाएंगे और हमारे पास क्या इजी प्रोडक्ट फॉर्म्ड हो जाएगा। आइए दोस्तों इसी कहानियों को, अरे ऐसे कैसे छोड़ दूंगा, इसी कहानियों को समझने के लिए दोस्तों, इसी कहानियों को समझने के लिए दोस्तों कि कैसे मैं होमो की एनर्जी बढ़ा सकता हूं और कैसे मैं लूमो की एनर्जी घटा सकता हूं, इसी कहानियों को समझने के लिए दोस्तों बने रहिए नेक्स्ट क्लास में। बहुत मजा आ जाए, बहुत मजा आएगा दोस्तों। आप भी सोचना, आप भी सोचना और अगली क्लास में बताना या कमेंट बॉक्स में बताना कि कैसे मैं होमो की एनर्जी को बढ़ा सकता हूँ और कैसे मैं लूमो की एनर्जी को कम कर सकता हूँ। जो डिस्कस होगा दोस्तों वो का नेक्स्ट क्लास में होगा डिस्कशन। बड़ा महत्वपूर्ण रहा आज का टॉपिक, बड़ा इंपॉर्टेंट था आज का टॉपिक। सवाल कहाँ खड़ा हुआ दोस्तों, सवाल आके यहाँ खड़ा हो गया दोस्तों। ये तो जान लिया होमो की एनर्जी बढ़ानी है, लूमो की कम करनी है, कैसे होगी, कैसे कैसे, why, how it is possible. जो how it is possible है वो कहाँ पे डिस्कस होगा दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। तो साथ बने रहिए दोस्तों अगली क्लास तक, ये हम जानेंगे कि कैसे होमो की एनर्जी बढ़ेगी, कैसे लूमो की एनर्जी बढ़ेगी। एक एक बात आपको डिटेल में बता दूंगा, तो साथ बने रहना दोस्तों। अगली क्लास में मिलते हैं किसके साथ, होमो की एनर्जी ऊपर करते हुए और लूमो, लूमो की एनर्जी नीचे करते हुए। तो धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। पढ़ते रहिए, अच्छी रैंक लाइए, हम भी यही चाहते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। Bye bye.